मैं जब प्रधानमंत्री बना तो मुझे भी सब मुख्यमंत्रियों की पहले ही महीने में यही चिट्ठी आती है, यूरिया यूरिया यूरिया। आपको जानकर के खुशी होगी, पिछले दो साल से एक भी मुख्यमंत्री यूरिया के लिए मुझे चिट्ठी नहीं लिखता। कहीं यूरिया की कमिटी कमी नहीं है, कहीं यूरिया के लिए कतार नहीं। तो आप अपने देश में यूरिया के लिए रात रात लोग कतार लगाते थे, रात रात खुले में सोते थे ताकि सुबह दुकान खुलते ही यूरिया मिल जाए। ये दिन थे। लेकिन क्या हमने रातों रात यूरिया के कारखाने लगा दिए? नहीं। क्या रातों रात यूरिया का उत्पादन बढ़ा दिया? नहीं। सिंपल काम किया, यूरिया का नीम कोटिंग किया। ये नीम के पेड़ की जो फली निकलती है उसका तेल जो वेस्टेज है एक प्रकार से, उसको डाल दिया। पहले क्या होता था, यूरिया तैयार होता था, यूरिया में सब्सिडी बहुत मिलती है किसानों को, सालाना करीब अस्सी हजार करोड़ रुपया सब्सिडी में जाता है। तो बहुत सस्ते में यूरिया कारखाने से बाहर निकलता है, लेकिन वो खेत में नहीं जाता था, केमिकल फैक्ट्री में घुस जाता था। और केमिकल फैक्ट्री के लिए वो रॉ मटेरियल का उपयोग होता था, उस पर प्रोसेस करके और कोई प्रोडक्ट बना करके वो दुनिया में माल बेचते थे, पैसे कमाते थे। नीम कोटिंग करने के बाद अब यूरिया का एक ग्राम यूरिया भी और किसी काम नहीं आ सकता है। केमिकल फैक्ट्री में जाना बंद हो गया, यूरिया खेत में ही जाने लगा। और नीम कोटिंग लगाने के कारण यूरिया की एक्स्ट्रा ताकत बढ़ गई, जो जमीन में सुधार लाने लगी। और परिणाम ये आया कि पांच, फाइव परसेंट से लेकर के सेवन परसेंट तक खेत उत्पादन में बढ़ोतरी हो गई। यूरिया की चोरी गई, उसके कारण सब्सिडी कम हो गई, शत प्रतिशत यूरिया खेत में पहुंचने लगा, किसान की दिक्कत चली गई। और यूरिया में नीम कोटिंग होने के कारण उत्पादन में बढ़ गया। Just with the help of technology.